आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए चार Breakfast Recipes जो हेल्दी है, Nutritious है। अगर आप वेट कम कर रहे हैं तो भी ये ट्राई कर सकते हैं क्योंकि ये लेस ऑयल में बनी है। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मैं हूं स्वाति, नमस्कार, और आप सभी का स्टे ट्यून्ड With Me मेरे चैनल पर स्वागत है। तो हमारी पहली रेसिपी है Indian and Italian mix सूजी Hanvo. ये एक हेल्दी और लाइट रेसिपी है। इसके लिए हम लेंगे एक कप सूजी और आधी कप दही। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें एक चौथाई से आधा कप पानी डालते हुए इसे एक बैटर बना लेंगे। इसके बाद इसे 15 से 20 मिनट ढककर छोड़ देंगे रेस्ट के लिए। 15 से 20 मिनट के बाद सॉल्ट डालेंगे स्वाद के अनुसार। कटी हुई अदरक, हरी मिर्च और सब सब्जियां डालेंगे। मैंने शिमला मिर्च, गाजर, बीन्स और प्याज डाला है। आप इसकी जगह ग्रेट करके लौकी, कैबेज, टमाटर ये भी डाल सकते हैं। अब पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह की बना लेंगे। और Hanvo बनाने से पहले हम इसमें इनो या फ्रूट सॉल्ट या सोडा, बेकिंग सोडा जो आपका होता है वो आप डाल सकते हैं। अब तेल गरम होने के बाद राई, जीरा और करी पत्ता डाला है। थोड़ी सी तेल भी डाल सकते हैं, टोटली आपकी चॉइस है। और उसके बाद फिर हम अपना बैटर स्प्रेड करेंगे। इसके ऊपर धनिया कटी हुई फैला देंगे और थोड़ा चिली फ्लेक्स डाल सकते हैं आप, ऑरिगेनो या और कुछ इटालियन टच देने के लिए, जो आपको टेस्ट पसंद है वैसा आप इसमें कर सकते हैं। और ऑयल डालकर दोनों साइड पलटते हुए अच्छे से सेक लेंगे। ग्रीन चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। हमारी दूसरी रेसिपी है डिलीशियस Vermicelli-Suji dosa. इसके लिए एक कप वर्मिसिली, एक कप सूजी, दोनों को मिक्स करके ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद इसमें आधी कप दही और आधा कप पानी मिलाकर फिर से ग्राइंड करेंगे और इसको एक बैटर बना लेंगे। इसे अब एक बोल में लेकर सॉल्ट डालेंगे और फ्रूट सॉल्ट डालेंगे और इसे एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे और बैटर को मिक्स करेंगे। अब हम इसे नॉन स्टिक पैन पे या तवे पे एक डोसा बनाएंगे। पतला फैला लेंगे बिल्कुल डोसे की तरह। और इसमें अब पिज़्ज़ा सॉस या बच्चों के लिए अगर आप बना रहे हैं तो तेज़ ना लगे इसलिए टमाटो सॉस डालें। उसके बाद कटी मिर्च, प्याज, कुछ वेजीज, पनीर, अपनी चॉइस से ये चीज़ें डालकर और उसके बाद इसे तेल डालकर सेक लें और आपका क्रिस्पी डोसा तैयार है। तो Vermicelli-Suji dosa भी एक लाइट एंड हेल्दी रेसिपी है एंड साथ ही ये बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही स्वादिष्ट है। तो आप ज़रूर ट्राई करें।
हमारी तीसरी रेसिपी है क्रिस्पी Wheat flour dosa. ये हम आज रवा डोसा स्टाइल में बनाएंगे। इसके लिए एक बोल में एक cup wheat flour, half cup rice flour और दो चम्मच बारीक सूजी लेंगे। इसमें स्वाद के अनुसार नमक, प्याज, जीरा, कटी हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ अदरक और धनिया डाल देंगे। इन्हें अब हम आपस में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब धीरे-धीरे इसमें पानी डालते हुए और धीरे-धीरे इसे चलाते हुए एक स्मूथ बैटर तैयार करेंगे जिसमें लंप ना हो। और फिर उसमें और भी पानी ऐड करते जाएंगे और इस तरह की कंसिस्टेंसी का एक बैटर तैयार कर लेंगे। इसे ढककर हम 15 से 20 मिनट छोड़ देंगे और इसके बाद हम अपना डोसा तवा गर्म करेंगे तेज़ आंच पर। पानी के छींटे मारकर इसे एक बार पोंछ लेंगे और इसके बाद हम अपना बैटर इसमें फैला देंगे। ऑयल डालते हुए दोनों साइड इसे अच्छे तरह क्रिस्पी हम फ्राई कर लेंगे या सेक लेंगे। और ये देखिए rava dosa style crispy wheat dosa हमारा तैयार हो चुका है। इसे हम रोस्टेड चना चटनी, नारियल चटनी, ग्रीन चटनी, टमाटर चटनी या सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। हमारी चौथी रेसिपी है Pakoda Sandwich. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, इसमें पकोड़े और सैंडविच दोनों का ही स्वाद आता है। तो जो हम ब्रेड पकोड़े बनाते हैं ना, उसे हमने नया ट्विस्ट दे दिया है। इसे बनाने के लिए हमने आधा कप लिया है बेसन। उसमें हम नमक, लाल मिर्च पाउडर, टमाटर और थोड़ी सी धनिया डाल दी है। आप इसके अलावा प्याज और जैसा भी आपको पसंद है चाट मसाला वगैरह डाल सकते हैं। पानी के साथ बैटर उसका बनाकर, पतला बैटर बनाकर ब्राउन या वाइट ब्रेड उसमें डिप करके उसे कोट कर लीजिए और उसके बाद इसे तवे पर या फ्राइंग पैन में सेक लीजिए, बिल्कुल कम ऑयल में। अब अगर बड़े हैं तो मिर्ची पुदीने की चटनी के साथ और या तो फिर टमाटो सॉस के साथ इसे सैंडविच करके दो ब्रेड के बीच करके सेक लीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।